ये कथा बहुत पुरानी है एक बार शीतला माता ने सोचा कि चलो आज देखू कि धर्ती पर मेरी पूजा कोन करता है कोन मुझे मानता है यही सोचकर शीतला माता धर्ती पर राजस्थान के दुनरी गाउंग में आई और देखा कि इस गाउंग में मेरा मंदर भी नहीं है ना शीतला माता के पुरे शरीर में जलन होने लगी शीतला माता गाउव में इधर उधर भाग भाग के चिलाने लगी अरे में जल गई मेरा शरीर तप रहा है जल रहा है कोई मेरी मदद करो लेकिन उस गाव में किसी ने शीतला माता की मदद नहीं की तभी अपने घर के बहार एक कुमहरं महिला बेटी थी. उस कुमहरं ने देखा कि अरे ये बुडी माई तो बहुत जल गए, इसके पुरे शरीर में तपन है, इसके पुरे शरीर में छाले फफोले पुलगे है. ये तपन सहन नहीं कर पा रही है तब उस कुमहारन ने कहा है मा तू यहां आकार बेच जा में तेरे शरीर के उपर थंडा पानी डालती हूँ कुमहरन ने उस बुड़ी माई पर खुब थंदा पानी डाला और बोली ही मा मेरे घर में रात की बनी हुई रावडी रखी है थोड़ा दही भी है शीतला माता ने थंडी जुवार के आटे की रावडी और दही खाया इससे शरीर में थंदाई मिली तब उस कुमहरन ने कहा मा बेट चा तेरे सिर के बाल बिख्रे हेला में तेरी चोटी गूत देती हूँ और कुमहरन माई की चोटी गूत ने हेतु कंगी कागसी बालों में करती रही अचानक कुमहरन की नजर उस बुडी माई के सिर के पिछे पड़ी तो कुमहरन ने देखा कि एक आँख वालों के अंदर छुपी ही ये देखकर वह कुमहरन दर के मारे घबरा कर भागने लगी तब ही उस बुडी माई ने कहा रुख जा बेटी तू डर्मत में कोई भुद्प्रेत नहीं हूँ मैं शीतला देवी हूँ मैं तो इस घर्ती पर देखने आई थी कि मुझे कौन मानता है कौन मेरे पुझा करता है इतना कह माता चार भुजा वाली हीरे जब अहरात के आभूशन पहने सिर पर स्वन मुकुत धारन की अपने असली रूप में प्रगट हो गई माता के दर्शन कर कुमहरन सोचने लगी कि अब में गरीब इस माता को कहा विथाओ तब माता बोली है बेटी तू कि सोच में पढ़ गई तब उसकुमहरन ने हाथ जोड़कर आखो में आसू बहते हुए कहा है मा मेरे घर में तो चारो तरफ दरिद्रता है बिखरी हुई है मैं आपको कहा बेठाओ मेरे घर में ना तो चोकी है ना बैठने का आसन तब शीतल मांग ले तब कुमहरन ने हाथ जोड़कर कहा है माता मेरी इच्छा है अब आप इसी तुंगरी गाउं में स्थापित होकर यही रहो और जिस प्रकार आपने मेरे घर की दरिद्रता को अपनी झारू से साफ कर दूर किया ऐसे ही आपको जो भी होली के बाद की सप्तमी को भ दोबी को कपड़े धुलने ना दे और पुरुष भी आप पर थंडा जल चडाकर नरियल फूर चडाकर परिवार सहित थंडा वासी भूजन करे उसके काम धंधे व्यापार में कभी दरिद्रता ना आए तब माता बोली तथास तु है बेटी जो जो तुने वर्दान मांगे में सब तुझे देती हूँ है बेटी तुझे आर्शिबाद देती हूँ कि मेरी पुझा का मुख्ध रधिकार इस धर्ती पर सिर्फ कुमहार जाती का ही होगा तब ही उसी दिन से दुन्गरी गाव में शीतला माता स्थापित हो गई और उस गाव का नाम हो गया शील की दुन्गरी शील की दुन्गरी भारत का एक मात्र मुख्ध मंदिर है शीतला सब्तमी वहां बहुत विशाल मेला भरता है इस कथा को पढ़ने से घर की दरिद्रता का नाश होने के साथ सभी मनुकामना पुरी होती है Q. जै मा शितला सबका